स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे intel mess up के बारे में, तो आइए इसे समझते हैं। तो हुआ क्या, अब रहा बात कि कुछ गड़बड़ हुआ है intel में और काफ़ी सीरियस गड़बड़ हुआ है, और ये अफेक्ट करता है intel का हाई परफॉर्मेंस सीपीयू का थर्टींथ जनरेशन का आई नाइन को और फोर्टीन्थ जनरेशन का आई नाइन को, यानी कि फोर्टीन नाइन हंड्रेड के ये सब सीरीज में ये दिक्कत आ रहा है। और यानी कि जितना ज़्यादा फ्लैगशिप के पास पहुंच रहे हैं टॉप ऑफ द लाइन, उतना ज़्यादा रिस्क आ रहा है सिलिकॉन में। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे जो इफेक्ट है वो लिमिटेड नहीं है, जनरली कभी भी कुछ गड़बड़ होता है, जैसे AMD में भी हुआ था, तो वो एक कि सर हमने ये लाइन उतारा ये गड़बड़ है। intel ऐसा हो गया कि सर इनके दो लाइनअप है और दोनों में गड़बड़ निकल रहा है, तो चांसेस है कि ये बहुत सीरियस समस्या है। और हो क्या रहा है, ठीक है कि मतलब ठीक है गड़बड़ है तो क्या है गड़बड़, गड़बड़ ये है कि सीपीयू क्रैश कर रहा है, फेल कर रहा है, और कई बार तो वो सीधे ऊपर ही चला जाता है, ऊपर मतलब खत्म, खत्म मतलब सीपीयू डेड, जो कि बहुत रेयर है। सीपीयू, अ, मतलब समझिए Computer का ऐसा पार्ट है जिसके बारे में सोचते नहीं है। रैम खराब होता है, मेरा अभी रिसेंटली हुआ था, अ, मदरबोर्ड कभी कभार उड़ जाता है पावर खराब होने पे, वो भी हो चुका है मेरे साथ एक बार। लेकिन सीपीयू के बारे में कभी कोई नहीं सोचता है, क्योंकि बहुत रेयर केसेस है कि सीपीयू उड़ेगा। तो यहाँ पे सीपीयू उड़ रहे थे, तो रहा बात, और शुरू शुरू में बहुत सारा प्रॉब्लम है, तो पहले intel ने ब्लेम कर दिया कि भैया, अ, मतलब ग्र-, अ, ग्राफिक्स का एरर आ रहा था कि आपका डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व गेम चलाने पे intel सीधे क्रैश कर दे रहा था, तो सबको लगा कि ग्राफिक्स का प्रॉम्प्ट आ रहा था कि ग्राफिक्स मेमोरी फुल हो गया है। एक्चुअली ISSUE ये था कि सीपीयू अनकम्प्रेस कर ही नहीं पा रहा था फाइल, तो उसको लग रहा था कि भाई, क्योंकि मतलब कैश से जो आप डेटा निकाल के खोलते हो वो वही, वही जाता है सीपीयू में, रैम से नहीं जाता, बाहर से नहीं जाता, वो कैश में जाएगा, कैश से खोला जाता है, डिकम्प्रेशन एल्गोरिथम चलाया जाता है, वहीं पे बोल जा रहे थे। तो एनवीडिया एकदम क्लियर किया, एकदम टाइम लेके, Nvidia blames Intel for GPU V RAM error, V RAM का एरर आया था, सब लोग एनवीडिया को गाली दे रहे थे, एनवीडिया चेक किया, इन्वेस्टिगेशन किया, बोला सर हमारे में तो प्रॉब्लम ही नहीं है, प्रॉब्लम आपके सीपीयू में है। और वही एक्सपीरियंसिंग थर्टींथ और fourteen gen CPU instability, contact Intel support, मतलब intel की तरफ में हुलुलु है। और ये समझना बहुत जरूरी है, बहुत लोगों को ये हुआ और एक बार पैटर्न आने गया कि सर intel में गड़बड़ है। intel पहले बोला कि सर मदरबोर्ड हुलुलु कर रहा है, फिर एनवीडिया हुलुलु कर रहा है, सब लोगों को समझ में आ गया सब झिंगा लाला है, एंड में दिक्कत intel में है और सिलिकॉन लेवल पे है। तो ये ISSUE क्लियर हो गया, समस्या है, गंभीर है, आपका खुशकिस्मत रहे तो छोटा-मोटा प्रॉब्लम होगा, अ, ये मतलब गेम्स नहीं चलेंगे, या किस्मत थोड़ा सा भी खराब रहा तो पूरा का पूरा सीपीयू चला जाएगा। तो मतलब समझिए सीरियस है, गंभीर है और फ्लैगशिप प्रोडक्ट पे है, यानी कि इसका दाम बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि जिस Computer में लगाया वो भी महंगा होता है, तो मामला गंभीर है। तो कॉजेस क्या है, तो ये डाई आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे समझिए अभी इन्वेस्टिगेशन फेज में ही है जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है कि जैसे ये वीडियो अपलोड करूँ पाँच मिनट बाद कोई, आ, मतलब अनाउंस हो जाए, लेकिन अभी तक का जो केस है उसमें तीन चार चीज़ साथ में काम कर रहा है। अब उसमें से एग्जैक्टली क्या है वो ऑब्वियसली इन्वेस्टिगेशन के बाद क्लियर होगा कि मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो गया, यानी होता है क्योंकि intel मतलब वो एक लौती कंपनी है जिसका खुद का फैब्रिकेशन है, बहुत सारी कंपनी का नहीं है। मतलब जैसे आपका सैमसंग के पास अपना फैब्रिकेशन है, एनवीडिया के पास अपना नहीं है, वो टी एस एम सी के पास जाता है या सैमसंग के पास जाता है, intel अपना रखता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है।
कि फैब्रिकेशन के मामले में आ, ये करते हैं। तो हो सकता है कि इनके पाइपलाइन में कुछ गड़बड़ हो गया, ऐसा नहीं कि टीएसएमसी के साथ कभी दिक्कत नहीं हुआ है, हुआ है उनके साथ भी, तो intel के साथ हो गया ऐसा असंभव नहीं है कि मैन्युफैक्चरिंग में कहीं हुलुलुलु हो गया, ठीक है। फिर आप ये समझिए कि है क्या, मतलब कि ठीक है कुछ गड़बड़ हुआ तो उस गड़बड़ से असर क्या आ रहा है। असर आ रहा है कि वोल्टेज में कहीं गड़बड़ हुआ। यहाँ पे सीधा क्लियर कट आ रहा है कि सिलिकॉन डिग्रेडेशन जैसा बिहेवियर है, यानी कि अगर पावर का एकदम क्लियर फॉर्मेट फेलियर होता है तो ऐसा होता है पावर क्या आ गया, उड़ गया सीपीयू, काम खत्म। यहाँ पे वैसा नहीं हो रहा है, यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि चल रहा है सीपीयू और फिर टैं चल रहा है, चल रहा है, फिर टैं, आप रिस्टार्ट किए, चल रहा है, चल रहा है, टैं। इंटरमिटेंट प्रॉब्लम, यानी कि कभी-कभी एक दो हफ्ता तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, फिर होगा कि भैया चार बार Computer रिस्टार्ट करना पड़ रहा है एक ही दिन में। तो ये इंटरमिटेंट जो बिहेवियर है ये आता है सिलिकॉन डिग्रेडेशन से। जब आप बाकी सारा चीज़ चेक कर लियो कि भैया रैम में कोई गड़बड़ नहीं है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, आप कहोगे कि विंडोज से ऐसा हो सकता है, आराम से हो सकता है। सर्वर्स में लोगों को दिक्कत आने लगा और सर्वर में लिनक्स चलता है और लिनक्स का है रिकॉर्ड कि भैया वो चार पाँच साल तक बिना शटडाउन के चल सकता है। तो वहां पे अगर आप बोल रहे हो तब तो लोग मतलब ना धीरे धीरे सब लोग नैरो डाउन करने लगे, सर गड़बड़ तो आप में आ रहा है, बाकी सारा ठीक है। तो वही है कि वोल्टेज का कंट्रोल सिस्टम बर्बाद हो गया, यानी कि वोल्टेज मदरबोर्ड से दिया जाता है, लेकिन इसके अंदर भी खुद का एक वोल्टेज रेगुलेशन होता है जो बताता है कि सर हमको ज़्यादा दिया जा रहा है, बंद कर दो। तो वो सारा सिस्टम फेल कर रहा है, यानी कि जो फेल सेफ है वो फेल नहीं कर पा रहा है। यानी कि एक्चुअली Computer में ऐसा होना चाहिए आइडियली कि प्रोसेसर में कुछ गड़बड़ी हुआ, प्रोसेसर ज़्यादा नुकसान होने से पहले बंद कर देगा। मदरबोर्ड में कुछ गड़बड़ी हुआ, मदरबोर्ड आइडियली नहीं बिगड़ना चाहिए, मदरबोर्ड पावर डाल रहा है, लेकिन इसको तब भी एक शटडाउन का सीक्वेंस देना चाहिए सर हमें उड़ाने वाले हो आप, बंद कर दो, नहीं हो रहा है। तो फेल सेफ लिखे जाते हैं, जैसे कि टेम्परेचर है, टेम्परेचर में आप ये समझना बहुत ज़रूरत है कि डाई में, जो कि डाई एक मतलब समझ लीजिए ऑलमोस्ट नॉन इंसुलेटर है, ये सॉरी डाइलेक्ट्रिक है, उसमें थर्मल कंडक्शन अच्छा नहीं होता है, तो डाई का स्पॉट्स जो है बहुत गर्म हो सकता है। तो डाई में जो आप लोग टेम्परेचर देखते हो ना, वो एक्चुअली एक दो सेंसर नहीं होते, कई सारे सेंसर होते हैं। यहाँ पे एक सेंसर होगा, एक यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, ऐसे कई सारे सेंसर्स लगाए जाते हैं डाई में, मतलब सिलिकॉन में सेंसर रहता है, उसका एवरेजिंग निकाल के बताया जाता है। इसलिए आप देखते हो ना आजकल वाले में कोर लेवल पर बताते हैं। अब रहा बात आइडियली इंजीनियर चाहेंगे हर सेंटीमीटर में दे दिया जाए, लेकिन वो बहुत खर्चा होगा, बहुत वेस्ट होगा, इसीलिए बैलेंस निकाला जाता है। तो रहा बात कि वहां पे अगर गड़बड़ी हो गया, यानी मान लीजिए कि आपने यहाँ सेंसर डाल दिया, आप बोलेंगे सर ये एरिया का हमको पता चलेगा, लेकिन ये एरिया ओवरहीट हो रहा है, आराम से ये दिखाएगा भैया अंडर कंट्रोल है, ये बोलेगा सी मदरबोर्ड को भैया और पावर दो, और प्रिसीजन वोल्टेज बूस्ट और बम बम दो, ये जल जाएगा। मतलब यहाँ तक का सारा ठीक है, ये सेक्शन जल गया, यहाँ पे सब चीज़ सही है, ये सेक्शन जल गया, ऐसा होता है। इसीलिए मतलब ये बैलेंस करना पड़ता है। और यहीं पे सबसे ज़्यादा लोगों को शक लग रहा है कि intel वो जो बैलेंस है वो गड़बड़ा गया, बैलेंस और सिलिकॉन डिग्रेडेशन, क्योंकि आपका फोर्टीन्थ जेन बोल रहा है ठीक है चलो कोई बात नहीं वो तो नया है, लेकिन थर्टीन्थ में क्यों लोगों को दिक्कत आने लग गया? तब वही बात है कि सिलिकॉन आप बहुत मतलब फोर्स कर रहे थे, सिलिकॉन संभाला, संभाला हुआ है, लेकिन उसका एक लिमिट होता है। ऐसा एक्चुअली कभी नहीं होना चाहिए कि आप सिलिकॉन को वहाँ तक पुश कर सको जहाँ पे वो डैमेज हो जाए। ये सर्किटरी में बाय डिज़ाइन बनाया जाता है। आजकल का Computer वस्त्र का आदम जमाने का नहीं है, टू थाउजेंड्स का, कि अगर मतलब कूलिंग सिस्टम बंद कर दिए वो तब भी करंट खींचता रहेगा और अपने आप को जला देगा। वैसा नहीं होना चाहिए आज के सिस्टम में। आप ओवरक्लॉकिंग भी आजकल ये इसीलिए मतलब वारंटी वॉइड करता है और ओवरक्लॉकिंग पे भी लिमिट लगाए गए। हम आपको उड़ाने नहीं देंगे Computer, और ये सब खुद ब खुद उड़ रहा है, यानी कि डिफेक्ट intel में आया है। कहाँ पे आया? इसमें जो माइक्रो कोड है उसमें हुलुलुलु हो गया, इसमें जो टेम्परेचर सेंसर बनाया वो नहीं से काम किया, सिलिकॉन का जब फैब्रिकेशन हो रहा था तब कुछ ढिंक चिका हो गया, तो कुछ गड़बड़ हुआ है और असर यही सब में आ रहा है। तो यहाँ पे अब रिजल्ट क्या, रिजल्ट ये आ रहा है जिनके पास intel का है, बहुत अच्छा चांस है कि अगर वो बहुत मतलब अभी खरीदे और अभी लेटेस्ट बायोस लगा रहे हैं जिसमें कंजर्वेटिव सेटिंग्स है, तो ही आप स्टेबल हो। 90% केसेस में लोग स्टेबल नहीं है, यानी कि आज नहीं तो कल आपका सीपीयू बोलने ही वाला है। अब होपफुली माइनर इनकन्वीनियंस होगा, ना कि पूरा सीपीयू उड़ जाएगा, लेकिन ये डेग्रेडेशन वाला जब डेटा आने लगा, यानी कि जितना आप यूज करोगे उतना ज़्यादा जल्दी ये खराब होगा, वहीं पे बात खत सीरियस हो गया। तो समझना बहुत ज़रूरी है, ये बात एकदम सीरियस है। जो लोगों ने intel का ये लेटेस्ट वाला खरीदा है, इसीलिए मामला गंभीर है। तो अब बात करते हैं intel ने क्या किया, ठीक है। ये दो चीज हो गया, लोगों का Computer उड़ना शुरू हो गया, क्रैशेस होने के लिए लड़ाई झगड़ा हो गया, प्रूव हो गया, डेटा क्लियर आ गया है कि intel के दो प्रोसेसर्स में फ्लैगशिप सीरीज में गड़बड़ है, ठीक है, वो क्लियर हो गया है। और क्या क्या गेस किया जा सकता है, काफ़ी सारा चीज़ का डेटा हम लोगों ने निकाल लिया कि भैया वोल्टेज है, हैंडशेक ठीक से काम नहीं कर रहा है, कहीं पर कुछ गड़बड़ है, ठीक है, वो भी क्लियर हो गया। intel क्या कह रहा है इसमें, तो intel पे ये समझिए कि आपको ये थोड़ा समझना पड़ेगा, आप कंपनी चला रहे हो, ऐसा कभी नहीं कर सकते कि सब बम बम निकले, कोई ना कोई गड़बड़ी होगा, खराब चीज निकल सकता है, ये नॉर्मल है। लेकिन ये समझिए कि दो जनरेशन में हो गया कि भैया थर्टींथ जेन और फोर्टींथ जेन में हो गया, ये लोगों को थोड़ा आ, सर सर आप क्या कर रहे हो सर, क्योंकि अब लोगों को लग रहा है भैया थर्टींथ जेन ही क्या फोर्टींथ है, मतलब कई बार आप समझिए क्योंकि ये थोड़ा सा टाइट शेड्यूल होता है कि हम इसको लॉन्च किए हैं, इसके बाद इसको लॉन्च कर देना है। कई बार आराम से हो सकता है कि थर्टींथ जेन का जो मतलब एक्चुअल डाई है वो कंप्लीट ही नहीं हुआ था, उन्होंने मतलब ठीक है सर इसी को पैकेज करके भर दो, उसी को फिर इंजीनियर्स रिफाइन करते रहे करते रहे, फोर्टींथ जेन बनाए निकाल दिए, तभी इस तरह का बिहेवियर सूट करेगा। तो फोर्टींथ इतना जल्दी क्यों फ्राई हुआ, थर्टींथ तो थोड़ा दिन से मार्केट में था, फोर्टींथ अभी फ्राई हो रहा है। बात है कि फोर्टींथ में परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए उन्होंने प्रिसीजन बूस्ट, यानी कि कितना वो ओवरक्लॉक खुद को करेगा, वो बढ़ा दिया। अब वो जो कमजोरी थी वो टूटने लगा। थर्टींथ इसलिए टूटा कि यूज होते होते उसकी कमजोरी दिख गई, ये इसलिए दिखा इतना जल्दी क्योंकि ये पहले से ही कमजोर था, क्योंकि आपने इसको खुला छोड़ दिया, वोल्टेज दो हमको, परफॉर्मेंस दो। मैं आ, अपना जब Computer बनाया था, लाइव स्ट्रीम आप लोग देख रहे होंगे या मेरा चैनल देख रहे होंगे तो पता होगा, उसमें मैंने खास तौर पे से AMD इसलिए चूज़ किया था कि उसका पावर कंजम्पशन बहुत कम है। intel बहुत ज़्यादा बिजली खाता है, 400 वाट तक का बिजली खा लेता है, मेरा पूरा Computer 400 के अंदर चलता है, बहुत ज़्यादा बिजली खा रहा है intel रिसेंटली, बहुत ज़्यादा, जो कि आयरॉनिक है क्योंकि मैं AMD बुलडोज़र के टाइम से आ रहा हूँ। AMD बुलडोज़र का मीम बनता था कि भैया रूम हीटर मत खरीदो, AMD बुलडोज़र खरीद लो, Computer भी हो जाएगा और ये हीटिंग की भी जरूरत नहीं है। बहुत इनएफिशिएंट था और अभी उल्टा हो गया।
तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि दो जनरेशन में गड़बड़ आया और ये सबको समझ में आ रहा है कि सर आप कुछ ज़्यादा ही पुश कर दिए वोल्टेज टारगेट्स को कि मतलब परफॉर्मेंस के लिए, परफॉर्मेंस चाहिए, परफॉर्मेंस चाहिए, परफॉर्मेंस चाहिए। आप देखिए हर जगह हर कोई कह रहा है AMD बेटर है, तब भी जितने यूट्यूबर्स हैं सब बना रहे हैं intel से ही। क्यों? क्योंकि intel बहुत ज़्यादा पावर खा के परफॉर्मेंस दे दे रहा है। तो वो पता चला कि वो शॉर्ट टर्म ट्रिक था। ऑब्वियसली आपने मतलब खरीद लिया थर्टीन सेवन हंड्रेड के एफ खरीद लिए या फोर्टीन सेवन हंड्रेड के एफ खरीद लिए, बम बम। अब सर छः महीना बाद आपका प्रोसेसर उड़ गया, क्या फ़ायदा हुआ? बिजली बिल भी ज़्यादा आया और प्रोसेसर भी उड़ गया। तो ये बहुत ही गलत तरीके से intel ज़बरदस्ती का पुश कर रहा था। ये एकदम क्लियर दिख रहा है सर, 400 वाट आप खा रहे हो मदरबोर्ड में, भैया ये क्या है? तो समझना बहुत ज़रूरी है। और रहा बात कि ठीक है इसको सॉफ्टवेयर में आप फिक्स कर दोगे, यहाँ पे एक दूसरा प्रॉब्लम आता है। जब आप इसका मिटिगेशन स्ट्रेटजी लगाते हो कि हम सिलिकॉन को बचाएंगे, तो उससे बात है परफॉर्मेंस घट जाता है, यानी कि लोग फिर से फ्रस्ट्रेट हो जाए, सर हमने आपका खरीदा इतना महंगा प्रोसेसर, इतना महंगा मदरबोर्ड, ये सब क्यों खरीदे? क्योंकि आप परफॉर्मेंस दोगे। आप बोलोगे कि हम प्रॉब्लम था हम उसको ठीक करते हैं, ठीक है सर बहुत बढ़िया बात है, उससे कोई पेनल्टी? हाँ परफॉर्मेंस घट गया, फायदा क्या हुआ मेरा intel लेने का? तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि intel का जो रीसेंट बिहेवियर रहा ये बहुत ही आ, मतलब इसमें ढिंकचिका बहुत हुआ, यानी कि इनको अच्छे से क्लियर कट बताना था कि क्या गड़बड़ हुआ, कैसे हुआ। ये अपने पार्टनर्स को नहीं बता रहे थे, सर्वर बायर्स को नहीं बता रहे थे, किसी को शायद शेयर नहीं किया कि सर ये गड़बड़ हो गया है, इसे हम लोग ठीक कर रहे हैं, प्लीज़ अभी ये करके इसे सॉल्व कीजिए, हम सॉल्व करते हैं। ये जो ओपेक कर ले गए, हम नहीं बताया, नहीं मदरबोर्ड का प्रॉब्लम, अरे हम नहीं कर रहे हैं, वो एनवीडिया का प्रॉब्लम है, वो इनका रेपुटेशन खराब कर दिया और हालत इनका अभी ऑलरेडी गंभीर था, उसी में हथौड़ी मार दिया। तो वही समझिए, कस्टमर्स पिस ऑफ हो जाता है कि सर आप बताओ तो कि ठीक है सर क्या गड़बड़ हो गया, आप भगवान नहीं हो, हम भगवान नहीं है। अगर ये लोग आके सामने से बता दें कि हमें लग रहा है कि कुछ गड़बड़ है, हम उसमें इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, ठीक है, लोग थोड़ा शांत हो जाते हैं। ये भैया छः सात महीने से ये ट्रोल करेंगे, इनका लिटरली स्ट्रेटजी ये था ना कि लोग बोर हो जाएंगे कुछ दिन में रोते रोते और उसके बाद हम फिफ्टींथ जन रिलीज कर देंगे। It's like sir thirteen fourteen तो दोनों में प्रॉब्लम आया है, दोनों के फ्लैगशिप में प्रॉब्लम आया है। फ्लैगशिप खरीदने वाले सबसे ज़्यादा हल्ला करते हैं, आप उन्हीं को इग्नोर कर रहे हो, मार दिए जाओगे सर। तो ये हो गया है। अब बात करते हैं AMD में क्या है, AMD के साथ ऐसा हुआ है? हाँ, AMD के साथ हुआ है। AMD Ryzen seven seven eight hundred X three D उसमें उड़ रहा था, सीपीयू उड़ना शुरू हो गया था। यहाँ पे समझिए, यहाँ पे भी वही हुआ कि लोगों को काफ़ी गुस्सा हो गया, काफ़ी कंफ्यूजन, भैया ये क्या हुआ, मैंने इतना ब्रांड न्यू लिया है, मेरा भी इसी सीरीज का है, बट मेरा एक्स थ्री डी नहीं, मतलब थ्री डी वी कैश वाला नहीं, मेरा नॉर्मल है, मैं भी लक आउट कर गया। <laughs> तो इसमें था, तो इसमें गड़बड़ क्या है, इसमें क्लियर AMD बहुत अच्छे से कम्युनिकेट किया कंपेयर टू intel। मैं क्लियर कर दूँ, ऐसा नहीं कि AMD ने बहुत बहुत ज़्यादा बढ़िया, थोड़ा टाइम वो भी खाए, लेकिन intel के कंपेयर में मैं देख रहा हूँ तो, तो भैया ये तो मतलब स्वर्णिम है। तो इनका आया कि सर एसओसी का वोल्टेज, यानी कितना वोल्टेज वो डाल रहे थे, वो आउट ऑफ कंट्रोल जाते थे, और इसीलिए इनका सिर्फ थ्री, थ्री डी वी कैश में ISSUE आया, क्योंकि वी कैश जो थ्री डी स्ट्रक्चर वाला है उसमें बाय डिजाइन एक लिमिट है कि वोल्टेज ज़्यादा मत दीजिए, बर्बाद हो जाएगा।
और ये AMD क्लियर कट बताया था, लेकिन होता है मदरबोर्ड कंपनी अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर, ये डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि सर मेरा, जैसे मैंने आसूस का लिया है, आसूस तो गीगाबाइट कैसे अपना बेचेगा, बोलेगा सर मेरे में वही प्रोसेसर लगाओ, ज़्यादा परफॉर्मेंस देंगे। क्यों? हम ज़्यादा ओवरवोल्ट करेंगे उसको, ज़्यादा उससे परफॉर्मेंस निकालेंगे। अब रहा बात आप और हमें इसे सोचना नहीं पड़ता, आजकल का ओवरक्लॉकिंग ऑटोमेटिक होता है। तो मदरबोर्ड और प्रोसेसर के बीच में अच्छी शादी होनी चाहिए, यही शादी में गड़बड़ी हो रहा था, इसीलिए एक्स थ्री डी में ही दिक्कत आ रहा था, बाकी कोई प्रोसेसर में नहीं हुआ कि उड़ गया। थ्री डी में दिक्कत आ रही सर वो नहीं बना था उस हाई वोल्टेज संभालने के लिए, ओवरक्लॉक करने के लिए, इसीलिए पुराने वाले जो रिलीज किए गए थे 5000 सीरीज में एक्स थ्री डी, उसमें सीधा ओवरक्लॉकिंग पे लॉक लगाया गया था। यहाँ लॉक थोड़ा सा खोले, मदरबोर्ड वाले बोले हम थोड़ा और खोल देते हैं, तो वो बोल गया। अब यहाँ पे समझिए, यहाँ पे दिक्कत हुआ, कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन पे पॉइंट किया गया कि AMD अच्छे से नहीं बताया मदरबोर्ड पार्टनर्स को, हमें बता दिया एंड एंड में जब बैंड बज गई, फूटने लग गया तब बता दिया गया, लेकिन शुरू शुरू में नहीं क्लियर कट बताया कि सर दिक्कत क्या है। क्योंकि मान लीजिए अगर आप कहते हो कि मदरबोर्ड फॉल्ट है, मदरबोर्ड कंपनी ये कर देगी, क्या बोलते हैं, बदल देगी, आपको प्रोसेसर तो अभी भी नया खरीदना पड़ेगा, क्योंकि AMD तो बोल देगा सर आपने ये फ्राई किया, आपका मदरबोर्ड फ्राई किया, हम जिम्मेदार नहीं है, समझ रहे हो? तो ये पैकेज डील वाला ISSUE आ जाता है। तो वो सब लेकिन सॉल्व किया गया, काफ़ी सारा बायोस अपडेट किया गया और आरएमए भी किया गया, लेकिन इसको संभाल लिया गया। और यहाँ पे सबसे गंदी कंपनी थी एसूस, अनफॉर्चुनेटली मेरे पास उसी का इक्विपमेंट है। वहाँ पे एसूस लोग क्या किया ना कि एक काम करो, ले लो पब्लिक की, इन्होंने अपडेट लिया, अपडेट में एक टर्म ऑफ सर्विस अपडेट कर दिए। Asus does not give any warranties whether expert और लिमिटेड, एक्सप्रेस और limited to suitability, compatibility, usability of URC BIOS after this update. Update कीजिएगा, हम आपकी वारंटी हटा देंगे। आप अपना प्रोसेसर बचाने के लिए अपडेट करेंगे जो हम दे रहे हैं, थर्ड पार्टी नहीं है, एसूस का बायोस अपडेट है, हम आपकी वारंटी की ले लेंगे। उसके बाद जूता चप्पल बताया, मारा गया इसको, अच्छे से अनाउंसमेंट कराया गया, पब्लिकली ह्यूमिलिएट किया गया, कंपनी का स्टॉक्स को दबाया गया, तब जाके अच्छा नहीं नहीं सर थोड़ा थोड़ा बह गए थे, लॉयर लोग थोड़ा ज़्यादा कभी कभी बह जाते हैं, तो कभी कभी उन्हें भी जूता चप्पल मारना रहता है कि सर मुंह पे मत लूटो, मुंह पे मूत्र विसर्जन मत कर दो, पता है सर हम आपके नीचे आते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मुंह पे मूत्र विसर्जन करो, ये एकदम खुला कि सर हम आपकी वारंटी की ही ले लेंगे आपके ही अपडेट्स पे, सर थोड़ा ज़्यादा हो गया था। तो वो सब भी हुआ, फिर भी देखिए लोग AMD की तरफ खुश हैं, क्योंकि ये सब तुरंत हो गया, गड़बड़ आया, डिटेक्ट हुआ, तीन महीने के अंदर प्रॉब्लम सॉल्व। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सारा तांडव होने के बाद भी काफ़ी अच्छा रहा और AMD कम्युनिकेट किया कि सर ये प्रॉब्लम हो रहा है, इसीलिए एकदम क्लियर कट ये प्रॉब्लम है, ये क्लियर कट हम इसको कर रहे हैं, इसे ऐसे करके सॉल्व करते हैं, क्लैरिटी रही, इसीलिए ये झटका जो था, जोर का झटका धीरे से लगा, intel में जोर का झटका धड़ोच दिया। तो अब बात करते हैं भविष्य में क्या होगा। तो यहाँ पे समझिए कि intel जो है अभी के टाइम में, यानी कि 2024 के मिड में डिंक चिका पोजीशन पे है, यानी कि इनका सेल्स घट रहा है। और कितना घट रहा है, क्योंकि intel एक टाइम पे इतना बड़ा दादाजी था, intel वर्सेस कोई नहीं, बहुत बड़ा। जैसे अभी एनवीडिया है, intel अपने टाइम में उतना था, intel मजाक बनाता था बाकी सबका कि रियल Manufacturers have their own fabs, मतलब कि आप दूसरों के पास जाके बनवा रहे हो, हम सब अपना बना रहे हैं। और अभी क्या कर रहा है कि सर हम अपना जो फैब्रिकेशन है उसे as a spin off branch बना रहे हैं कि कोई भी और यूज़ कर सके। जैसे मान लिया आर्म का बनाना है आपको कोई एसओसी, तो आप जाओ या तो टीएसएमसी के पास या सैमसंग के पास जाओ या हमारे पास आ जाओ intel, ताकि उनका ये रहे, प्रॉफिट बढ़ता रहे, प्रॉफिट उनका हल्का है। और AMD धीरे धीरे ढप्पा मार रहा है। पहले इनका मतलब पीसी लाइनअप्स में ढप्पा मारा, बोले AMD 5000 जेन्युइनली अच्छा था। ये जब आया तो गेम बदल गया, क्योंकि ये पहली बार था कि सर आप motherboard to motherboard, socket to socket सब चीज मैच कराइए, AMD 5000 डालिए, हर मामले में intel हार जाएगा। ये पहली बार हुआ था क्लियर कट। और उसी के बाद से ये हो गया intel का कि सर हम ना डबल ट्रिपल क्वाड्रुपल पावर खाने लगेंगे तब जाके कम्पीट कर पाएंगे। तो यहाँ के बाद से इंट, ये intel का जो एक था प्रेस्टीज वो खत्म हो गया। अब भले intel के जो फैन है वो खरीद रहे हैं, लेकिन मतलब एक होता ना कि डमाडोल हो गया। और इनका जो सर्वर मार्केट था जिन पे इनको एकदम चिल थे कि भैया सर्वर तो अपना ही है, अरे ये छोटे मोटे लोग चार पांच you know billion dollar का हुल्लू हटाओ भाई, हंड्रेड्स ऑफ बिलियन का हमारा चल रहा है, क्या दिक्कत है। वहां पे ढप्पा मारने लगा AMD का एपेक, वहां ढप्पा मारे तब तो अरे ये तो सही में खा लेगा, तो मामला सीरियस हो गया। और यहाँ पे समझिए बहुत ज़्यादा फेलियर्स हो चुका है intel के साथ रिसेंटली, मतलब कि मैं पिछला दस साल का अगर बात करूँ बहुत ज़्यादा फेलियर हुआ है। जैसे इनका पहले तो मीम बन गया कि <laughs> fourteen plus fourteen plus plus fourteen plus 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 fourteen nanometer plus, मतलब लिटरली अपडेट कर ही नहीं पा रहे थे, हार्डवेयर टीम इनकी नहीं डिलीवरी दे पा रही थी, लटक गए थे। और ये इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ख़राब है। और प्लस इसी के बाद वो जो आ, मतलब AMD कैचअप कैसे कर लिया, एनवीडिया क्यों नहीं कैचअप करने दे रहा किसी और को। एनवीडिया इस जगह पे नहीं फंसा था, ये फंस गए, तो वहां पे भी गड़बड़ हुआ। दूसरी बात, इनका स्पेक्टर और मेल्टडाउन जो निकला था ये इतना बड़ा फॉल्ट निकला कि मतलब इसको फिक्स करने के लिए जो माइक्रो कोड अपडेट किया गया परफॉर्मेंस घटा दिया। हर बार इनका यही हो रहा है कि सर गड़बड़ है, ठीक करो, ठीक करने के बाद सर परफॉर्मेंस घट गया, तो भैया फायदा क्या हुआ इतना हाई परफॉर्मेंस खरीदने का। मतलब समझिए कि आपने खरीद रहा फाइव हंड्रेड हॉर्स पावर का बम बम गाड़ी है, सर गाड़ी में दिक्कत हो रहा है, गाड़ी में आग लग जा रहा है। जैसे पता नहीं किस गधे इंजीनियर ने डिजाइन किया था इसको, क्या बोलते हैं आपका लैम्बोर्गिनी का रिसेंट वेरिएंट पे, it's like Lamborghini पूरी तरह से ड्राइव बाय वायर है, यानी कि उसमें एक्सीलेटर फिजिकली किसी चीज़ से कनेक्टेड नहीं, वो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है और आप गाड़ी रोकी हुई है, ठीक है। और उसमें ये लोग कहे कि अगर आप एक्सीलेटर दबाओ तो गाड़ी ओवरहीट हो जाती थी और जल जाता था। It's like sir overheat protection है आपके गाड़ी में, लिखित तौर पे है ओवरहीट प्रोटेक्शन। गाड़ी ओवरहीट हो क्यों रहा है तब आप डिटेक्ट करो कि मतलब ठीक है बंदा एक्सीलेटर दबा रहा है, Computer पूरा चेक करता है, एक सेकंड के अंदर दस हजार बार ये चेकिंग की जाती है, चेक करो कि भैया एयर फ्लो नहीं है रेडिएटर के ऊपर, एयर रेडिएटर नहीं ठंडा कर पा रहे, ठीक है सर आप एक्सीलेटर दबा दिए, बहुत अच्छी बात है, हम कुछ करेंगे नहीं, लेकिन आग पकड़ लेगा तब तो आप बोलोगे ना सर ये तो गलत डिजाइन है, ये हुआ है इंडिया में ही हुआ है। <laughs> तो ये वही वाला बात हो रहा था कि सर आप Computer यूज़ करोगे ना तो हम वायरस लगा देंगे। <laughs> तो दिक्कत वही है कि ये बहुत गंदा गंदा, और ये सब सर्वर वालों को असर डाल दिया।
गड़बड़ हो गया। तो वही समझिए था। और थर्टींथ और फोर्टीन्थ जेन दोनों में मिसाइल आपने मरवा दिया, तब तो दिक्कत हो जा रहा है। तो meltdown, Spectre, fourteenth plus nanometre का जो तांडव हो गया, थर्टींथ जेन में दिक्कत हो गया, फोर्टीन्थ जेन में दिक्कत हो गया, तो ये सब दस साल के अंदर हुआ है। समझना बहुत ज़रूरी है कि बहुत ही ज़्यादा टाइट सिचुएशन में है ये लोग। मतलब कि वो intel दादाजी नहीं है, ये अब आईबीएम जो परदादाजी हो गए हैं उस लेवल पे जा रहे हैं। तो समझना बहुत ज़रूरी है। और AMD 5000 के बाद से जो एनर्जी क्राउन आ गया इनके पास कि डिस्कशन ही नहीं बोल रहे हैं, मतलब मैं intel का लेता उतना ही परफॉर्मेंस लेने के लिए मुझे कम से कम डबल बिजली खर्च करनी पड़ती। डबल बिजली यानी कितना किलोवाट आवर मेरा खपत हो रहा है, आधा है, उतना ही परफॉर्मेंस के लिए मुझे डबल देना पड़ता। तो वही समझिए कि ये गेम बदल दिया है। और by the way AMD nine thousand के बारे में जो डिस्कशंस चल रहे हैं वो अगर सच है तो intel को बहुत जोर का दर्द होने वाला है, बहुत जोर का दर्द बहुत जोर से होगा। तो वही समझिए। तो इस टाइम पे intel का इस तरह का डिबाकल होना कि सर हमारा प्रोसेसर ही उड़ जा रहा है, सिलिकॉन डिग्रेड कर रहा है और हम शेयर भी नहीं कर पा रहे हैं पब्लिक के साथ कि क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, उसको हम क्या करेंगे हैंडल करने के लिए, ये बहुत ख़राब टाइमिंग है। मतलब होता है ना बैंड बजाना, और समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी एक दो मिस्टेक के बाद ही लुढ़क जाती है। intel बहुत ज़्यादा नज़दीक है एज के। तो देखिए आने वाले टाइम में क्या होता है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन intel का हुला के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक करते हैं, दोस्तों शेयर करते हैं, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चला कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लेकर मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।